हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं उमा, आप सबको मेरे चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए एक नया painting लेके आई हूँ जो से, save water का painting है। save water ही नहीं, हमें save earth भी करना चाहिए, क्योंकि हम पेड़ पौधों को काटने के वजह से प्रकृति का सौंदर्य के साथ ही साथ हमें अलग तरीके का भी हमें प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ता है। जिस तरह हम पेड़ पौधों को काटते रहेंगे तो आगे चल के हमारे बच्चों को बीमारियों का सामना भी करना पड़ेगा। ठीक उसी तरह जिस तरह हम हमारे पूर्वज लोग थे, कितने स्वस्थ और कितने अच्छे रहते थे, मगर आजकल हम उस तरह का हेल्थ हम नहीं देख सकते, क्योंकि वो प्रकृति के साथ ही बहुत अच्छे से रहते थे। बड़े बड़े पौधे आसपास, उनको बहुत अच्छा इन्वायरमेंट था। मगर इस टाइम में क्या हुआ है, हम पेड़ पौधे सब काट के वहाँ बड़े बड़े घर, मकान, बिल्डिंग्स बना देते हैं, तो ऑक्सीजन की कमी प्रकृति में कम होने लगता है। हमें अच्छे से पेड़ पौधों पेड़ पौधों को बढ़ाना चाहिए। इससे क्या होता है, हमारा स्वास्थ्य के लिए अच्छा ऑक्सीजन और अच्छा हवा हमें मिलता है। ठीक उसी तरह हम पानी का भी बहुत ही दुरुपयोग कर रहे हैं। पानी का दुरुपयोग करने से फ्यूचर में हमें पानी का दिक्कत का सामना भी करना पड़ेगा। अगर हम थोड़ा कम पानी का इस्तेमाल करने से हमें फ्यूचर में पानी को अच्छे सही मात्रा से हमें मिलने का जो सौभाग्य है वो मिल सकता है। हमारे पूर्वज पानी को नदी, तालाब, समुंदर के रूप में देख देखते थे। उनके बाद जो लोग थे, उनके बाद का जो जनरेशन था, उन लोगों ने नल कुएँ में पानी देखा। आजकल हम लोग तो नल में ही पानी देख रहे हैं, वो भी म्युनिसिपालिटी का पानी। अगर आगे हमारा हम इसी तरह पानी का दुरुपयोग करने से हमारा नेक्स्ट जो जनरेशन होता है वो पानी को शायद एक कैप्सूल या दवाई के रूप में भी देख सकता है। ऐसा भी सिचुएशन आ भी सकता है अगर हम इसी तरह पानी को गलत तरीके से इस्तेमाल करने से। सो पानी को हमें सही इस्तेमाल करना चाहिए। अक्सर हम घर में कपड़े छोटे छोटे जो स्टेप्स होते हैं हम उसे फॉलो करने से हमारे आसपास के पेड़ पौधों को भी पानी मिलने का चांसेस बढ़ सकता है। जिस तरह हम घर में बर्तन धोते हैं या कपड़े वॉश करते हैं, उन सब पानी को हम एक कंटेनर में कलेक्ट करके आसपास के पेड़ पौधे या घर के ही पेड़ पौधों में हम उसको इस्तेमाल करने से सही होगा। और नॉर्मली हम जिस पानी वाले जगह पे जाते, पिकनिक या टूर, वहाँ जाके पानी में या वहाँ के परिसर में हमारा खाया हुआ कवर जो एक्सटर्नल पेपर्स ये सब होते हैं, हम पानी में डाल देते हैं, उससे क्या होता है, वहाँ के जानवर खा के उनके साथ थोड़ा हेल्थ इश्यूज़ आ सकते हैं। सो ये सब देखते हुए हम अपने बच्चों को अभी से ही save earth, save water, save environment का शिक्षा देना ज़रूरी हो सकता है। मैं यहाँ एक नया सा नेचर विथ केयरिंग वाला painting लेके आई हूँ। यहाँ painting क्या दर्शा रहा है, हमारे प्रकृति में पेड़ पौधे कम हो रहे हैं। पुराने ज़माने का जो घर होते थे वैसे उस तरह का घर नहीं है, तो इसलिए यहाँ यहाँ एक छोटी सी बच्ची क्या करती है, डस्टबिन में जो कूड़ेदानी में कचरा लेके बहते हुए नदी में डालती है, जिस जिस तरह अनजाने में भी हम लोग करते रहते हैं। इस तरह का काम करने से आगे जाके हमारे लिए पानी का हानि हो सकता है, पानी विषकारी भी हो सकता है। जो जानवर पानी के अंदर होते हैं वो ये सब खाने से उनका भी हेल्थ के लिए प्रॉब्लम हो सकता है। जल जीव लोग मरने का चांसेस ज़्यादा होता है। तो इसलिए हमें अपने परिसर को शुद्धता और अच्छे से रखना चाहिए। आप देख सकते हो मैं यहाँ एक painting बना रही हूँ जिसमें पेड़ पौधे, हरियालियाँ, खुला आसमान और एक बहती नदी है, जिस नदी के किनारे में खड़े होकर एक छोटी सी बच्ची उस नदी में कूड़ादानी से कूड़ा फेंक रही होती है। दोस्तों, अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगे तो उसको subscribe कीजिएगा। अगर कोई मिस्टेक कर रही हूँ या जाने अनजाने में प्लीज़ उसको मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। देख सकते हैं किस तरह बहते हुए पानी में गंद डाला जा रहा है। अगर हमें हमारे भविष्य में हमारे बच्चे को सुरक्षित रखना है तो हमें उनको अभी से ही परिसर के साथ किस तरह दुरुपयोग, दुर्व्यवहार नहीं करना है, इसकी शिक्षा देना ज़रूरी होता है। हम अपने बच्चों को अभी से ही छोटे छोटे चीज़ों के चीज़ों के बारे में सिखाने से आगे जाके उनको उनके भविष्य के लिए अच्छा ही होगा। अभी हरियाली के ना जाए रहने के वजह से आप फिर देख सकते हो दिन में सैकड़ों बीमारियाँ, स्वास्थ्य से रिलेटेड सैकड़ों बीमारियाँ हो सकती है। जैसे व्हीकल के धुआँ, कंपनियों का धुआँ, इन सब चीज़ों से स्वास्थ्य का बीमारी हो सकता है हमारे फ्यूचर में, हमारे बच्चों को या हमको भी। तो इसलिए हमें पेड़ पौधों को ज़्यादा उगाना चाहिए और प्रकृति के साथ किसी भी प्रकार का दुर्व्यवहार नहीं करना चाहिए।
हम अच्छे से पेड़ पौधे उगाने से हमें ही अच्छा, हमें अच्छा शुद्ध हवा मिलेगा और हमारे जो पालतू जानवर होते हैं, गाय, भैंस, बकरी, इन सबको अच्छे से चारा मिलेगा। अगर हम प्लास्टिक कवर्स या प्लास्टिक डब्बे ये सब यूज़ करके हम उसे कहाँ चाहिए वहाँ फेंक देंगे तो रास्ते में चलती हुई गाय ये सब खाने का चांसेस होता है। अक्सर हम देखते हैं ज़्यादा से ज़्यादा गौ माता प्लास्टिक ये सब खा के ही अपनी जान गंवा बैठती है। तो इसका कारण कहीं ना कहीं हम लोग ही होते हैं जो इस तरह का काम कर देते हैं अनजाने में। यहाँ कहीं ना कहीं गलत हो, होता है प्रकृति के साथ। अगर हम थोड़ा कम प्लास्टिक को इस्तेमाल करें और उसे ठीक से डिस्पोज करें तो अच्छा होगा। अक्सर हम क्या करते, ब्लेड या शीशा ऐसे जो भी चीज़ घर में टूट जाता है उसको कैसे चाहिए वैसे फेंक देते हैं। ऐसे ना फेंकें, उस चीज़ को अच्छे से किसी एक बॉटल में या उसको लेके जाके किसी अच्छे से पैक करके ऐसे जगह पे जा डालें जहाँ गाय भैंस कुछ ना आए। अगर हम गाय भैंस के जगहों में इस तरह का प्लास्टिक ब्लेड्स ऐसे डाल देंगे तो गौ माता उसको खाने खा सकती है। इसके वजह से हमारे गौ माता के स्वास्थ्य के साथ भी थोड़ा बहुत दिक्कत हुआ सामना हो सकता है। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगे और मेरा ये painting अच्छा लगे तो आप लाइक और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद अभी तक मेरे चैनल में मेरे साथ जुड़े रहने के लिए। आप अभी देख सकते हो ये painting ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। आपको ये painting कैसे लग रही है आप बता सकते हो मुझे।